बात कर लेते हैं कुछ Cryptocurrency Updates के बारे में, लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में, क्योंकि वो भी जानना बेहद ज़रूरी है। तो आज यहाँ से शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इस वीडियो में कॉइनबेस की। कॉइनबेस एक जल्दी ही एक नया फीचर लेके आ रहा है। अब कॉइनबेस के जो वॉलेट हैं उसके अंदर आपको एनएफटी का भी सपोर्ट मिलेगा। आप एनएफटीज भी अपना जो है ऐड कर सकते हो वॉलेट्स के अंदर, और ये जल्दी ही अपग्रेड आपको कॉइनबेस के वॉलेट के अंदर मिलने वाला है। दूसरी अपडेट की बात करें तो वो है यूएस बैंक्स की तरफ से। यूएस के बड़े बैंक एचएसबीसी, वेल्स फर्गो ने यहाँ पे अनाउंस किया है कि वो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को यूज़ करने वाले हैं, और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी ने एक बार फिर से साबित कर दिया कि वो कितनी यूज़फुल है बैंकिंग सिस्टम के लिए, और यहाँ पे ये एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट है। थर्ड अपडेट की अगर बात करें तो वो है डोज कॉइन को लेके। जी हाँ, डोज फादर ने कुल कल एक ट्वीट किया था डोज कॉइन को लेके। इलॉन मस्क की बात हम कर रहे हैं, और उन्होंने एक ट्वीट किया था कि वो एक मर्च बनाने वाले हैं, टेस्ला मर्च बनाने वाली है, और मर्च के लिए एक्सेप्ट करेगी डोज कॉइन की पेमेंट्स। ये जब ट्वीट आया तो डोज कॉइन के प्राइस में एक सर्ज देखने को मिला, और सब एक्सपेक्ट कर रहे थे कि एक बड़ा सर्ज डोज कॉइन के अंदर आ सकता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जो है पंद्रह बीस परसेंट का सर्ज जरूर आया डोज कॉइन के अंदर। फोर्थ अपडेट की अगर बात करें तो वो है शिबा इनू को लेके। शिबा इनू की आज एक नई लिस्टिंग हुई है, वो भी स्पेन की एक्सचेंज के ऊपर। जी हाँ, बिट टू मी इस एक्सचेंज का नाम है, और ये स्पेन की बहुत बड़ी हम एक्सचेंज कह सकते हैं, और स्पेन की इस बड़ी एक्सचेंज ने यहाँ पे लिस्ट कर दिया है शिबा इनू को। अगली अपडेट की बात करें तो वो है कॉइन मार्केट कैप की तरफ से। तो Cryptocurrency के अंदर एक ऐसी घटना हुई है, जी हाँ, विचित्र घटना ही हम कहेंगे। विचित्र घटना ये हुई है कि आपको, आपको ज़रूर पता चल गया होगा कि जितना भी, अ, आपने कल रात को देखा होगा कॉइन मार्केट कैप की तरफ से एक बग आया, एक ग्लिच आया, जिसके कारण हर Cryptocurrencies के प्राइस इतने ज़्यादा बढ़ गए और सब कहीं ना कहीं शॉक हो गए। सबने अपने ट्रस्ट वॉलेट चेक किए तो कहीं ना कहीं वो अमाउंट इतना बड़ा था तो हर कोई शॉक हो गया था, लेकिन निकला ये ग्लिच। लेकिन ये ग्लिच नहीं, हम इसको कहेंगे पिक्चर ऑफ 2030 या 2035, क्योंकि 10 सालों के अंदर ये पिक्चर आपको रियल में दिखने वाली है। और यहाँ पे एक ट्रेलर दिखा दिया कॉइन, कॉइन मार्केट कैप ने। और लास्ट एंड फाइनल अपडेट की अगर बात करें तो वो है क्रिप्टो बिल को लेके। क्रिप्टो बिल को लेके अभी भी यहाँ पे कंफ्यूजन वाली जो, अ, सिचुएशन है वो सभी क्रिप्टो इन्वेस्टर के अंदर बनी हुई है। और यहाँ पे अभी तक जो सेशन चल रहा है पार्लियामेंट का, वहाँ पे क्रिप्टो बिल को अभी तक पेश नहीं किया गया है। आज भी कैबिनेट की मीटिंग थी, क्योंकि पहले ये बिल कैबिनेट की मीटिंग से क्लियरेंस मिलेगा, उसके बाद ये लोकसभा राज्यसभा में जाएगा। लेकिन अब यहाँ पे इस बिल के ऊपर अभी भी काम चल रहा है और जो चेंजेस हैं और भी कुछ चेंजेस जो हैं करने वाले वो हो रहे हैं। सोर्सेज की तरफ से ये चीज़ें निकल के आ रही हैं और हो सकता है कि इस पार्लियामेंट सेशन के अंदर ये बिल पेश ना हो, हो सकता है पेश हो भी सकता है, लेकिन अब जो टाइम बचा है वो बहुत कम है। यहाँ पे वन वीक के करीब हम टाइम लगा लो, क्योंकि ट्वेंटी थ्री दिसंबर तक ये सेशन, सेशन चलने वाला है।
और लेकिन अभी तक यहाँ पे ऐसा कुछ भी अपडेट नहीं आया कि बिल को पेश किया जाएगा। और जब भी कोई अपडेट और आएगा क्रिप्टो बिल को लेके आपके साथ शेयर करेंगे। तो ये कुछ थी क्रिप्टो करेंसीज को लेके अपडेट्स। I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।